गांधी जी जेल गए, नहरू जी जेल गए, अम्बेटकर जी ने सालों संगर्श किया, ये कॉंग्रेस पार्टी ने, अम्बेटकर जी ने समने मिल के दिया है, हमारी विचारधारा कहती है कि देश की लगाम हिंदुस्तान की जनता के हाथ में होनी चाहिए, और देश को जैस इसे पहले राजा चलाते थे, इसे नहीं चलाया जाना चाहिए, हम जन शक्ति की बात करते हैं, लोग शक्ति की बात करते हैं, आप हमारे सारे के सारे कानून देखिए, अज़ादी की लड़ाई देश की जनता ने लड़ी थी, राजा महराजाओं ने नहीं लड़ी थी, उ आ जाओं महराजाओं की अंग्रेजों की possibility. उसके किलाप Congress Party लड़ी. इसके लड़ी थी, गरिब जंता के लड़ी थी. अगर आप यहाँ 2030 उससे पहले इंडिपेंडेंट चे पहले आप यहाँ आते, हिंदुस्तान की जंता के कोई अधिकार नहीं थे. महिलाओं के कोई अधिकार नहीं थे गलितों को चुआ नहीं जाता था ये RSS की विचार धा रहा है ये हमने बदला है एक बार फिर ये हिंदुस्तान को वापिस ले जाना चाहरे है तो अजादी से पहले था वहाँ हिंदुस्तान को वापिस लोटा रहे है Constitution से आपके वोट से लगलग संस्ताय मनती हैं ये आपकी संस्ताय है Supreme Court हो, Election Commission हो ये आपकी संस्ताय है सारे के सारे institutions पर ये कबदा कर रहे हैं आप हिंदुस्तान की सारी University देख लीजिए सारे के सारे Vice Chancellor आज एक संगठन के हैं उनको आता हुता कुछ है नहीं कुछ नहीं आता उनको हिंदुस्तान के Vice Chancellor आज merit पर नहीं बनते हैं हिंदुस्तान के Vice Chancellor आज अगर एक संगठन में हैं तब बन सकते हैं तो सारे के सारे जो institutions हैं जिससे आपकी आवाज की रक्षा होती है जिससे आप धेश को चलाते हो इन सब का ये कबज़ा कर रहे हैं मीडिया को देख लीजिए कहा जाता था कि मीडिया लोग कंत्र के रखवाले हैं मैं आपसे पूछता हूँ क्या आपको लगता है कि आज हिंदुस्तान का मीडिया लोग कंत्रा की रक्षा कर रहा है लिए आप इन से पूछिए, ये आपको बताएंगे कि हमारे दिल में जो है हम नहीं बोल सकते, इनके दिल में क्या है? इनके दिल में वो है जो हिंदुस्तान की जंता की दिल में है, वो नहीं बोल सकते तो सारी की सारी संस्ताइं का कबजा कर दिया, मीडिया प्रेशर में, TBI का प्रेशर है, यह देगो, ED का प्रेशर है, तो लड़ाई इस बात की है, हम देश की जनता को देश की शक्ति देना चाहते हैं, देश की जनता को देश की शक्ति हम पकड़ाना चाहते हैं, लोग कहते ह कि Congress Party ने सफेद क्रांती की, ने सफेद क्रांती में मदद की, मगर सफेद क्रांती को आनंद के महिलाओं ने शुरू की, सफेद क्रांती हिंदुस्तान की नारी शक्ती ने की, हरी क्रांती इसके किसानों ने की, किसानों की शक्ती ने हरी क्रांती की, IT Revolution देश के युवाओं ने किया कॉंग्रेस पार्टी ने मदद की कॉंग्रेस पार्टी ने विजन दिया मकर आई टी रेवलूशन हमारे युवाओं ने किया अब मैं आप से पूछना चाहता हूं कि पिछले 10 साल में नरेंद्र मोदी जी ने कितने लोगों को रोजगार दिया है 40 साल से सबसे जादा बेरोजगारी आज है और हिंदुस्तान की युवाओं की जो शक्ति है करोणों युवाओं की जो शक्ति है वो जाया हो रही है आजकल हिंदुस्तान का युवा जॉब नहीं करता है आजकल हिंदुस्तान का युवा साथ आ अरबपतियों को बेश का पूरा का पूरा धन दिया जा रहा है यह सचा ही है भाई और बेहनों सुनिये कुछ दिन पहले मेरे पास युवा आए कुछ युवा आए मुझे कहते है राहुल जी अगनिवीर योजना से पहले हमें आर्मी में ले लिया गया था एक लाख पचास ह युवा मुधि सरकारे अगनिवीर योजना लागु की और एक लागफ पचास हजार युवाओं को उन्होंने आर्मी में एरफोर्स में नहीं आने दिया देश-प्रह्म की बावना थी है रो रहे थे मेरे सामने रो रहे थे कि अंसु आ रहे थे कह रहे थे सरकार ने हमारी जिन्दगी बरबाद कर दिये जिन्दगी खतम कर दिये हमारा मजाक उड़ाए जाता है आओं में हमें जुबे सेनिक कहा जाता है इतनी भी इज़त नहीं रखी उनको अगनी भी रियोजना में भी नहीं आने दिया बाहर उठा के फेक दिया फिर कहते हैं हम देश बखत हैं इससे देश का फाइदा नहीं होने वाला और पूरा का पूरा फाइदा देश का धन चुनोवे लोगों के हाथ में जाता है मैंने पार्लिमेंट में सवाल पूछा बीजेपी के लोगों से पूछा हिंदुस्तान को नबे लोग चलाते हैं पूरे बजेट को बाठते हैं पार्लिमेंट में पूछा कि इन में से OBC कितने हैं दलित कितने हैं आदिवासी कितने हैं बीजेपी के लोग चुप हो गए OBC की कम से कम 50% अबादी है दलितों की 15% अबादी है आदिवासीयों की तक्रीबन 12% अबादी है नपे अपसर में से तीन OBC है जैसी OBC सरकार चल रही है उनको कोने में बैठा देते हैं छोटे छोटे डेपार्टमेंट पकड़ा देते हैं हिंदुस्तान की सबसे बड़ी कमपनी 100-200 सबसे बड़ी कमपनी के लिस्ट निकालो मुझे दिखा दो इनमें कौन सा OBC है कौन सा दलित है कौन सा आदिवासी है स्टेट की भिरोक्रिसी में दिखा दो अब आदियाद के 50 परसेंट दलितों के 15 परसेंट आदिवासीं के 12 परसेंट और भागी दारी आपकी कहीं भी नहीं तो आप कमपनी के नाम निकालो और मुझे दिखा दो इन कमपनीयों में OBC कहां बैठा हुआ है बलित कहां बैठा है आदिवासी कहां बैठा है और ये सिर्फ मैं I.S की बात नहीं कर रहा हूँ हर फील्ड में ये आलत है तो मैंने सवाल पूछा मैंने कहा देखिये जाती जन्गरना होनी चाहिए देश को पता लगना चाहिए किस देश में OBC कितने है उसके बाद नरेंद्र मोधी जी के भाषन बदल जाते है पहले अपने आपको OBC कहते थे मेरे भाषन के बाद कहते हैं हिंदुस्तान में तो सिर्फ एक जात है वो भी गरीब अकर हिंदुस्तान में सिर्फ एक जात तो आपो भी सी कैसे बन गए तो हमने निर्ने ले रखा है जैसे ही हमारी सरकार आएगी दिल्ली में आएगी हम जाती जंगर्ना आपके लिए करके दिखा देंगे और देखिए जो मैंने शुरुआत में कहा यह विचारदारा की लड़ाई है करोणों लोगों को बीजेपी की सरकार ने गरीबी में फिर से धकेल दिया है जो काम हमने बोजन के अधिकार से मन्रेगा की मदद से किया वो सब खतम कर दिया है इन लोगोंने और हमें दो हिंदुस्तान नहीं चाहिए एक हिंदुस्तान अरब पतियों का मीडिया वालों का सेल फोन वालों का सपने का उसमें कोई सच्चा ही नहीं है हिंदुस्तान के युवा सोशल मीडिया से जी नहीं सकते कमा नहीं सकते हिंदुस्तान के युवाओं को रोजगार की जरूरत है ये काम नरेंद्र मोधी जी और इंडिया की सरकार नहीं कर सकती ये काम सिरफ इंडिया अलाइंस कर सकता है क्योंकि इस काम को करने के लिए हिंदुस्तान की जनता की आवाज को सुनना होगा सफरत मिटानी होगी और इस देश को एक करकर जोड़कर आगे जाना पड़ेगा गन्या कुमारी से कश्मीर हम चले चार हजार किलोमेटर चले नफरत के बाजार में मौबबत की दुकान हमने कोली आप कॉंग्रेश पार्टी की विचारधारा समझना चाहते हो इस लाइन से आप समझ जाओगे सिर्फ एक लाइन की जरूरत है अगर आपके दिल में हिंदुस्तान के लोगों के लिए मौबबत है अगर आप नफरत के बाजार में मौबबत की दुकान खोलना चाहते हो तो आप कॉंग्रेश ही हो मैं कॉंग्रेश पार्टी के कार्यकरताओं से आपकी बात बोलना चाहता हूँ देखिए ये जो पार्टी है और महराश्रा के कार्यकरताओं से खासतोर से बोलना चाहता हूँ क्योंकि आप स्पेशल हो मैं महराश्रा में चला मैं जब भारच जोड़ो यात्रा में चल रहा था जैसे ही मैं महराश्रा के अंदर आया मैंने सोचा कि देखो ये कॉंग्रेस की जमीन है ये कॉंग्रेसियों की जमीन है इस जमीन में लोगों को कॉंग्रेस की विचारधारा बिना समझाए समझा जाती और अगर हमारी लडाई शुरू हुई तो महराश्टा से हुई थी इसलिए हम यहां नागपुर में आएं आपसे बात करने तो आप बबर शेर हो आपको किसे से नहीं डरना आप नहीं डरते हो आप बबर शेर हो और आपके विचारधारा की लडाई है आपके दिल की लडाई है और आप अप और हम मिलकर आप और हम मिलकर महराष्ट्रा में और पूरे हिंदुस्तान में चुनाव जितने जा रहे हैं उच दिन पहले एक बीजेपी का एंपी मुझे लोकसभा में मिला बहुत सारे बीजेपी के एंपी पहले कॉंग्रेस पार्टी में हुआ करते थे छुपके मिला मुझे मुझे दूर से देखा छुपके डर से कहता है राहूल जी आपसे बात करनी है मैंने का भाई क्या बात करनी है तुम तो बीजेपी में हो और फिर उसके चहरे पर थोड़ी सी टेंशन दिख रही थी तो मैंने पूचा सब कुछ ठीक है क्या मैंने शोचा साइद घर में कोई बिमार हो कोई दुरगटना हो गई हो मैंने पूचा सब कुछ ठीक है क्याता है नई क्या हुआ राहुल जी बीजेपी में रहकर सहा नहीं जाता मैं हूँ बीजेपी में मकर दिल मेरा कॉंग्रेस में तो मैंने का भाई दिल तेरा कॉंग्रेस में शरीर आपका बीजेपी में बीजेपी मेरा कॉंग्रेस में लाने से डर रहा है यही हो सकता है मैंने कहा मन क्यों नहीं बनता हुआ आप एंपी हो आप मुझे हिंट दे रहे हो मन क्यों नहीं बनता कहता है राहुल जी बीजेपी में गुलामी चलती है जो उपर कहा जाता है वो बिना सोचे समझे करना पड़ता है हमारी कोई सुनता नहीं है उपर से ओडर आता है जैसे पहले राजा ओडर देते थे उपर से ओडर आता है और उसका पालन करना पड़ता है अच्छा लगे ना लगे चॉइस नहीं होती आपको याद होगा हमारे जो PCC प्रेजिडेंट है पड़ोले जी यह हैं इन्होंने प्रधान मंत्री से एक सवाल पूछ लिया था एक सवाल पूछा था किसानों के बारे में क्या सवाल था तो सिर्फ एक सवाल पूछा सवाल था GST जो आपने लगाया उसमें किसानों का क्या हिस्सा होगा मोदी जी को सवाल अच्छा नहीं लगा पटोले जी आउट हो गए तो उनकी विचार धारा राजाओं की विचार धारा है किसे की सुननी नहीं ओडर उपर से आएगा आपको ओडर का पालन करना पड़ेगा पालन करना पालन करना पालन किसे की विचा उपको अज़ ऑटें लगा